क्या आपको पता है कि इंस्टाग्राम का पहले कुछ और ही नाम था? और क्या आपके मन में कभी ये क्यूरियोसिटी हुई है कि हमारे India का country code plus nine one ही क्यों है? सो, आज के इस वीडियो में कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे।
अगर तुम्हारी बात झूठ निकली ना तो पिस्तौल हमारी जान तुम्हारी।
केविन सिस्ट्रॉम पहले गूगल में काम किया करते थे बट कुछ टाइम के बाद इन्होंने गूगल से रिज़ाइन दे दिया क्योंकि इन्हें अपना खुद का कुछ स्टार्ट करना था। तो इन्होंने एक ऐप लॉन्च किया जिसका नाम था बर्बन। बट ये जो बर्बन ऐप है ना, ये उतना ज़्यादा चला नहीं। तो इन्होंने फिर से उसी ऐप में न्यू नेम और न्यू फीचर से इसे फिर से लॉन्च किया, जिसका नाम है इंस्टाग्राम। जी हाँ, इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम को गूगल के एक एक्स एम्प्लॉय ने फाउंड किया था। fact नंबर टू, रसगुल्ले को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो कुछ लोग ये सोचेंगे कि इसे round white cute item food कहते होंगे, बट नहीं, इसको कहते हैं सिरप फिल्ड रोल। ये ऑफिशियल तो नहीं है, बट हाँ सबसे क्लोज यही है। आप लोगों को पता ही है रेड बुल कंपनी की टैगलाइन है Red Bull gives you wings. Wings नहीं, ट्रिपल आई के साथ विंग्स। इसके पीछे भी बड़ी इंटरेस्टिंग सी रीज़न है कि आज से लगभग 20 साल पहले इसका स्लोगन हुआ करता था विंग्स, सिंगल आई के साथ। बट अमेरिका के एक कस्टमर ने इस कंपनी पे केस कर दिया। उन्होंने कोर्ट में जाकर ये कहा कि माय लॉर्ड, ये कंपनी लोगों से झूठ बोलने लग रही है। मैं पिछले कितने सालों से रेड बुल पी रहा हूँ, बट मुझे तो कोई पंख नहीं निकले। देखो कितनी झूठी है ये कंपनी। जज ने कहा इस बात में सेंस तो है, और कंपनी ये केस हार गई। और कोर्ट ने कंपनी को ये ऑर्डर दिया कि उन्हें 30 मिलियन यानी कि 13 मिलियन का कॉम्पनसेशन भरना पड़ेगा। जिन लोगों ने रेड बुल का कोई भी कैन 2002 से लेकर के 2014 तक खरीदा होगा वो 10 डॉलर का पे आउट ले जा सकती है, वो भी अमेरिका में। और ये कंपनी के लिए बहुत ही एम्बैरेसिंग लॉस हुआ। उसके बाद कंपनी ने ये सोचा कि चलो हम अपना स्लोगन ही बदल देते हैं, अब से Red Bull gives you wings नहीं होगा, अब से Red Bull gives you wings होगा ट्रिपल आई के साथ, जिससे कि आगे चलकर कोई भी ये नहीं कहेगा कि रेड बुल पीने से हमें कोई पंख निकल करके नहीं आए। और इस तरह कंपनी ये बोल पाएगी कि हमने तो नहीं कहा था भाई कि रेड बुल पीने से विंग्स आएंगे, हमने तो ये कहा था कि विंग्स निकल कर आएंगे। fact नंबर फोर, जैसा कि आप सभी को पता है कि हर एक कंट्री का एक अपना कोड होता है, जैसे कि India का है प्लस नाइन वन, अमेरिका का है प्लस वन। तो क्या आपने कभी सोचा है कि सभी कंट्री को अलग-अलग ही कोड क्यों दिया गया और सभी कंट्री को उनका खुद का कोड किसने दिया होगा? तो ऐसा है 1950 के समय जब ये टेलीकम्युनिकेशन ग्रो हो रहा था, तब नॉर्थ अमेरिका का बहुत बड़ा हाथ था इस टेक्नोलॉजी को हर जगह फैलाने में।
और टेलीकम्युनिकेशन का इन्वेंशन अमेरिका और कनाडा से लिंक था। दैट मीन्स पहली बार अमेरिका और कनाडा में ही आया था। और फिर अमेरिका और कनाडा ने मिलकर टोटल कंट्री को नाइन्थ जोन में डिवाइड किया था। और इसलिए आप ये लिस्ट देखो, इस लिस्ट में स्टार्टिंग में कनाडा और अमेरिका का डायलिंग कोड प्लस वन है। अब आप लोगों के माइंड में ये सवाल आएगा कि प्लस नाइन का मतलब तो समझ में आ गया, बट ये वन का मतलब क्या है? तो बात ऐसा है कि नाइन्थ जोन में भी टोटल फोर्टी यानी कि चालीस कंट्री आती है, जिसमें से India अपना नंबर वन पे आता है, इसलिए इसे वन मिला। और टोटल मिला करके प्लस नाइन वन होता है, जो कि अपने India का, अपने कंट्री का डायलिंग कोड है। So that's end the video. So फटाफट कमेंट करके बताओ कि इन सारे फैक्ट्स में से आपको सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स कौन सी लगी, और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो डू सब्सक्राइब my channel.